नमस्कार दोस्तों वास्तु ग्यान में आपका स्वागत हैं वैदित जोतिश में चंदरमा स्नेह, सवेदन शीलता, मानसिक शांती, मन और माता की कारक होते हैं चंदरमा दोश होने पर व्यक्ति के जीवन में सुख और शांती की कमी रहती है वह मानसिक परिशानी का अनुभव करता है, ऐसे व्यक्ती का मन बहुती अशांत रहता है और कोई भी समस्या आने पर वह बहुती जल्दी घबरा जाता है और उसकी सोच भी नकरात्मक हो जाती है दोस्तों अगर चंदर्मा कमजोर हो तो ऐसे व्यक्ति को नजर बहुती जल्दी लगती है तता टोने टोटके का असर भी उसके उपर बहुती जल्दी होता है चंदर्मा के अशुब होने पर चांदी का कोई अभूशन खो जाता है या फिर चोरी हो जाता है सफेद तता सुंदर वस्त्र अचानक से फट जाते हैं दूद बार-बार उबल जाता है या फिर जमीन पर गिर जाता है घर में पानी की टंकी लीक होने लग जाती है या फिर नल खराब हो जाते हैं और पानी व्यर्थ बहने लगता है दोस्तो चंदर्मा माता का कारक होता है इसलिए माता के सुक में कमी आती है ऐसे व्यक्ति को माता का सायोग नहीं मिल पाता और माता से व्यचारिक मदभेद रहते हैं आपकी माता को इशारेरी कस्ट हो सकता है या फिर अन्य किसी परिशानी का सामना करना पड़ सकता है चंदरमा के अशुब होने से व्यक्ति के जीवन में जल से जुड़े अशुब रोग हो सकते हैं जैसे जलोदर, जुकाम खासी, हैजा आधी यदि आप चंदरमा के उपाई कर रहा चाते हैं तो सोमवार को चीटियों को चीनी और मचलियों को ग्यहूं डालें और मचलियों को चावल डालें सोमवार को दूद का दान करें, सोमवार को विशेज सिद्ध कवश धारन करें ओम सोम सोमाई नमहा मंत्र का जाप एक सुवाट पर करें दो मुखी रुद्राक्ष धारन करें सोमवार को सफेज सबजियों और सफेज भूजर परदात का अधिक सेवन करें सोमवार के दिन सफेद वस्तरधारन करें या फिर सफेद रुमाल पास में रखें सोमवार को चांदी का अभूशन अपनी माता को उपहार दें सोमवार के दिन प्यासो को पानी पिलाएं और घर के पस्चे में सफेद पुष्प वाला पौधा लगाएं सोंवार के दिन शिवजी को खीर का भोग लगाएं और शिवलिंग पर सफेद पुष्प और दूद चड़ाएं सोंवार के दिन चंदर से ग्रह संबंदित वस्तूओं जैसे दूद, चावल, चांदी, मोती, सफेद कपड़े, सफेद पुष्प, शंक, आदी का दान, अतिदिक लाबदायक सिद्ध होता है इसी के साथी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुन सकें धन्यवा दोस्तों